Myself Garima Pal. Today I am discuss the topic dry spinning process in fiber spinning part 2. Fibre spinning हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि हाँ कि, कि जिस प्रक्रिया के द्वारा फाइबर हमको मिलता है, जिस प्रोसेस के द्वारा हमको फाइबर मिलता है, वह प्रोसेस हमारी स्पिनिंग कहलाती है। अभी तक हमने पढ़ा था wet wet spinning and melt spinning. अब हम पढ़ेंगे dry spinning. Dry spinning में हमारा क्या रहता है, जो हम अब मटेरियल लेते हैं एज अ रॉ मटेरियल, उसको हम सॉल्यूशन के फॉर्म में लेते हैं। हम लास्ट वीडियो में ऑलरेडी बता चुके हैं, मेल्ट spinning में लिया गया प्रोसेस हमारा मोल्टन स्टेट में रहता है and wet and dry spinning में लिया गया रॉ मटेरियल को हम क्या करते हैं, किसी भी सॉल्यूशन को सॉल्वेंट में हम मिक्स करते हैं। तो सॉल्यूशन को सॉल्वेंट में मिक्स करने के लिए हमने यहाँ पे क्या किया, पॉलीमर का सॉल्यूशन डाला एंड then हम साथ में इसको कोई भी सॉल्वेंट के साथ मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हमने इसको फिल्टर किया, क्योंकि आप मिक्सिंग करते हो देन आपका कोई भी एक्स्ट्रा मटेरियल रह जाता है, या फिर आप जब आप मिक्सिंग करोगे देन क्या रहेगा आपका बॉन्डिंग स्टार्ट हो जाती है। तो जब पॉलीमर्स में आपस में बॉन्डिंग रहती है, क्रॉस लिंकिंग बनेगी या फिर आपका थर्मल डिग्रेडेशन होगा, उस टाइम लंप बनने लगता है। तो उस लंप को हटाने के लिए, सेपरेट करने के लिए फिल्टर का यूज़ करते हैं। यहाँ पे हमने फिल्टर से उसको फिल्टर किया, देन हमने इसको मीटिंग पंप के थ्रू पास कराया। Meeting pump means constant rate pump, constant rate pump से हमने इसको पास कराया। अब हमें जिस रेट से चाहिए उस रेट से हम स्पिनेट के ऊपर इसको डाल देंगे। स्पिनेट हमारा आपका सिंपल आपकी प्लेट रहती है जिसके अंदर आपके होल्स रहते हैं। इन होल्स के ऊपर हम क्या करते हैं, मटेरियल को हाई फ्लो रेट के साथ पुश करते हैं, यानी फ्लो कराते हैं। देन हमको आगे फाइबर्स के रूप में प्रोडक्ट्स प्राप्त होता है। अब यहाँ पे जब हम स्पिनेट पे हम जब डालेंगे उस टाइम पे ऑक्सीजन का किसी भी तरीके का प्रभाव ना पड़े, ऑक्सीडेशन ना हो, तो उसके लिए हम नाइट्रोजन या किसी भी एंड सॉल्वेंट में वेपर जितना भी रहता है हमारा, उसको हम क्या करते हैं, आउटलेट कर लेते हैं। देन हम क्या करते हैं, आगे हम इसमें स्पन फिलामेंट मतलब जितने भी हमारे फाइबर्स मिले हैं उसको हम पूरा इकट्ठा करते रहते हैं। नाइट्रोजन का इनलेट करेंगे क्योंकि आपका कोई भी इसमें ऑक्सीडेशन प्रोसेस ना हो। देन हम इसको आगे स्पिंडल में ले जाके इस प्रोडक्ट को हम प्राप्त कर लेते हैं। इसका एक एग्जांपल हम ये भी ले, ले सकते हैं, पॉलीएक्रोनाइट्राइल या फिर पीवीसी को फाइबर में चेंज करते हैं हम dry spinning के द्वारा। पॉलीएक्रोनाइट्राइल या पीवीसी को हम फाइबर में चेंज करते हैं। जनरली हम इसमें dry spinning का यूज़ करते हैं। स्पन में फाइबर को हम mostly thousand metre per minute rate से पास कराते हैं। सेलुलोज एसीटेट फाइबर को बनाने के लिए हम थर्टी परसेंट सॉल्यूशन लेते हैं पॉलीमर का एंड रेस्ट हम लेते हैं एसीटोन। इसकी प्रोसेस हम कराते हैं forty percent degree sorry forty degree Celsius पर। Dry spinning प्रोसेस के लिए एक एग्जांपल हमारा ये था जिसको रिपीट कर, सेलुलोज एसीटेट फाइबर का थर्टी फाइव परसेंट सॉल्यूशन लेते हैं हम and with the acetone at forty degree Celsius. Thank you so much.